हेलो प्रेंट्स गड़के रोसी माप सभी का स्वागत है आज मैं केर के अचार की रेसिपी लेकर आई हूँ यह बहुत ही अच्छी है टेश्टी है और यह बहुत ही स्वास्ता के लिए लाब दायक है इसको मार्च और अप्रेल के महीने में जब केर निकलते है तब इसका और उन में से यह बहुत ही अच्छी लगता है चार आए देखिए रेसिपी हमने एक लिटर सरसों का तेल लिया है और हमने आदा किलो केर लिये है इसमें से हमने यह जब केर लिये थे इसको हमने छे दिन तक नमक और छाच की पानी में गला दिया था और छे दिन की बाद इ लिए पंखे के नीचे रुमाल के उपर अच्छे सुखा लिया है एक केरी लिए जिसको हम छील करके कदो कस कर लेंगे पचास ग्राम दाना मेथि लिए पचास ग्राम सौफ की दाने एक चमच जीरा एक चमच चिरायता और राई की दाल लिए एक चमच लाल मिर्ज पाउडर एक चमच हल्दी पाउडर एक चमच नमक और आदा चमच हिंग लिए हमने नमक को में केर गलायते इसके लिए हमने नमक कम लिया है आईए देखिए रेसिपी हमने गेस पर कड़ाई रखी इसमें नमक डाल के हलका सा इसको हम सेकेंगे नमक की नमी खतम हो जाएगी जिससे और अचार के अंदर पानी नी आएगा और अचार जादा दिन तक चलेगा अब इस नमक को हम कटोरी में निकाल लेंगे और ठंडा गरेंगे दाना मेती और संप हलकी से भूनेगे जिससे के मसाला अच्छा तैयार होईगा हुआ हमने हलका सा दाना मेती और संप को सेट लिया है अब इसे भी हम कटोरी मेनिकाल के खंडा कर ळेंगे अब हम कड़ाई में तेल गरम करेंगे हमने सरसों का तेल लिया है आपको और कोई तेल पसंद है तो आप दूसरा तेल भी ले सकते हैं तेल गरम हो गया है अब गेस बंद कर देंगे हम और इसमें जीरा डालेंगे और हिंग डालेंगे अब इसे रूम में पंखे के नीचे ठंडा कर लेंगे तेल हम थोड़ा सा हाथ लगा के देखेंगे हलका सा है गरम ठंडा हो गया अभी है अब इसमें हम मसाली डालेंगे लाल मिच पाउडर डालेंगे हल्दी पाउडर लमक दाना मेति और सौप राई की दाल चिरायता अच्छी तरह मिलाएंगे इसे अब यह जो केर है वो केर डालेंगे हमने केरी की खटाई लिए केर के लिए जिसको हमने छील करके कसली आता वो भी इसी में डाल देंगे अच्छी तरह मिलाएंगे अब यह हमारा अचार बिल्कुल दो दिन के बाद खाने के लिए परफेक्ट तयार है इसे अब हम जार में भरेंगे टेस्टी टेस्टी गेर का अचार बनके तयार है इसे हम सर्व करेंगे यह बहुत ही स्वाधिष्ट है और लाब दयके मेरी वीडियो को आपको जरूर पसंद आएंगे सब्सक्राइब कीजी लाइक कीजी बेल आइटम पर क्लिक कीजी धन्यवाद झाल